न्यूजीलैंड टीम के लिए सुपर ओवर एक अभिशाप बन चुका है। सुपर ओवर के नाम से ही न्यूजीलैंड की टीम को अब डर लगने लगा है। पिछले साल आईसीसी वर्ल्ड कप का फाइनल हो या फिर फिलहाल भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी सीरीज, हर जगह सुपर ओवर में कीवी टीम को मात मिली है। सुपर ओवर में इस कदर खिलाड़ियों पर दबाव होता है कि आईसीसी वर्ल्ड कप में सुपर ओवर खेलने वाले न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर बल्लेबाज जिमी नीशम ने यहां तक कहा था, वह जीवन में कभी ऐसे मैच नहीं खेलना चाहेंगे। सुपर ओवर न्यूजीलैंड के लिए अभेद जाल बन चुका है, जिसका तोड़ फिलहाल न्यूजीलैंड के पास नहीं है। मौजूदा सीरीज में लगातार दूसरी बार सुपर ओवर में न्यूजीलैंड की टीम को हार का सामना करना पड़ा। सीरीज के तीसरे मैच में Rohit Sharma और मोहम्मद शमी की जोड़ी ने भारत को सुपर ओवर में जीत दिलाया था, लेकिन रोहित और शमी दोनों इस मैच में नहीं थे। बावजूद इसके भारत ने ठीक उसी अंदाज में कीवी टीम को हराया। इस बार भारत की जीत के हीरो रहे विकेटकीपर बल्लेबाज Kl rahul, कप्तान विराट कोहली और तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए Kl rahul, मनीष पांडे और शार्दुल ठाकुर के पारियों के दम पर एक सौ पैंसठ रनों का स्कोर खड़ा किया। इसके जवाब में न्यूजीलैंड की टीम जीत के काफ़ी करीब थी। पारी के आखिरी ओवर में न्यूजीलैंड को जीत के लिए मात्र सात रन की जरूरत थी, जबकि न्यूजीलैंड के पास अभी सात विकेट बचे थे, जिसमें रॉस टेलर और टिम सेफर्ट जैसे धुरंधर बल्लेबाज अभी बल्लेबाजी कर रहे थे। लगभग हार के मुहाने पर खड़ी Team India की तरफ से आखिरी ओवर में गेंदबाजी कराने आए तेज गेंदबाज शार्दुल ठाकुर ने ओवर की पहली गेंद पर रॉस टेलर जैसे दिग्गज बल्लेबाज को आउट कर भारत के जीत की उम्मीदें बढ़ा दी। ओवर की पहली गेंद पर बिना कोई रन बनाए विकेट गंवाने के बाद अब न्यूजीलैंड की टीम को आखिरी पांच गेंद पर सात रन की जरूरत थी। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए मिचेल ने दूसरी गेंद पर चौका जड़कर एक बार फिर भारतीय फैंस को मायूस कर दिया। अब न्यूजीलैंड की टीम को जीत के लिए आखिरी चार गेंद पर तीन रन की जरूरत थी, लेकिन अभी मैच में असली रोमांच बाकी था। इसके बाद अगली गेंद पर विकेटकीपर Kl rahul ने मिचेल को रन आउट कर एक बार फिर मैच का रुख भारत की तरफ मोड़ दिया। ओवर की चौथी गेंद पर सैंटनर ने किसी तरह एक रन बनाए। इसके बाद ओवर की पांचवी गेंद पर शार्दुल ठाकुर ने मिचेल को आउट कर हर किसी की धड़कनें बढ़ा दी। अब ओवर की आखिरी गेंद पर न्यूजीलैंड को जीत के लिए दो रन की जरूरत थी, लेकिन पहला रन लेने के बाद न्यूजीलैंड के बल्लेबाज दूसरा रन पूरा कर पाते, इससे पहले Kl rahul ने सैंटनर को रन आउट कर दिया। इस तरह जीता हुआ मैच न्यूजीलैंड की टीम एक बार फिर सुपर ओवर में हार गई। हार से हताश कीवी टीम के खिलाड़ी मैदान पर ही फूट फूट कर रोने लगे।